क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस कब मनाया गया है? तो हाल ही में मान अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस 20 दिसंबर को मनाया गया है, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस हर साल 20 दिसंबर को मनाया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य लोगों के बीच एकजुटता के महत्व को बताने के लिए गरीबी पर अंकुश लगाना और विकासशील देशों में मानव और सामाजिक विकास को बढ़ावा देना है। संयुक्त राष्ट्र ने 22 दिसंबर 2005 को 22 दिसंबर 2005 को यह दिवस मनाने की घोषणा की थी। ठीक है ना, किसने की थी? संयुक्त राष्ट्र ने। अब बात है इंपॉर्टेंट डे की, तो लाइन से इंपॉर्टेंट डे देख लेते हैं। पहला है एक दिसंबर को, एक दिसंबर को मनाया गया है विश्व एड्स दिवस और बीएसएफ स्थापना दिवस, दो इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं। दो दिसंबर को मनाया गया है विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस और अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस, यानी तीन इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं दो दिसंबर को। तीन दिसंबर को मनाया गया है विश्व विकलांग दिवस, चार दिसंबर को मनाया गया है भारतीय नौसेना दिवस, पाँच दिसंबर को मनाया गया है विश्व मृदा दिवस और राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस, यानी दो इंपॉर्टेंट डे पाँच दिसंबर को मनाए गए हैं। छः दिसंबर को मनाया गया है महापरिनिर्वाण दिवस, सात दिसंबर को मनाया गया सशस्त्र सेना झंडा दिवस और अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस, यानी दो इंपॉर्टेंट डे सात दिसंबर को मनाए गए हैं। आठ दिसंबर को मनाया गया है बोधि दिवस, नौ दिसंबर को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस, दस दिसंबर को मनाया गया है मानवाधिकार दिवस, ग्यारह दिसंबर को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस और यूनिसेफ दिवस, बारह दिसंबर को मनाया गया है सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस, चौदह दिसंबर को मनाया गया है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, सोलह दिसंबर को मनाया गया है विजय दिवस, सत्रह दिसंबर को मनाया गया है गोवा मुक्ति दिवस, अठारह दिसंबर को मनाया गया है अल्पसंख्यक अधिकार दिवस और अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस और बीस दिसंबर को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस। ये है दिसंबर के सारे इंपॉर्टेंट डे जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने किस देश ने एआई के आ, किस देश ने एआई पर वैश्विक साझेदारी की मेजबानी की है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा भारत। ठीक है ना। 12 दिसंबर 2023 को 12 दिसंबर 2023 को नई दिल्ली में नई दिल्ली में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर वैश्विक साझेदारी की शुरुआत हुई है, जिसमें संक्षेप में संक्षेप में जी पी ए आई कहा जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में इस कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। शिखर सम्मेलन के माध्यम से देश आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सही उपयोग, कुछ तकनीकी सीमाओं की स्थापना और एआई को और अधिक लोकतांत्रिक कैसे बनाया जा सकता है से संबंधित घोषणा दस्तावेज पर समझौते पर पहुंचने के लिए 28 अन्य देशों के साथ बातचीत करता है। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की कैबिनेट ने एडवांस पीडियाट्रिक सेंटर बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, उत्तर प्रदेश। अब बात है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। और गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। अब बात है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश से इम्पोर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार ने संतावन संतावन साइबर अपराध पुलिस स्टेशन खोलने की मंजूरी दे दी है। उत्तर प्रदेश सरकार ने भारत के पहले दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र खोलने की घोषणा भी की है। उत्तर प्रदेश सरकार ने आंगनवाड़ी केंद्रों पर हॉट कुक्ड मील योजना भी शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चौथा क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय भूविज्ञान डेटा रिपोज रिपोजिटरी पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, प्रहलाद जोशी। और प्रहलाद जोशी कौन है? केंद्रीय कोयला खान एवं संसदीय कार्य मंत्री हैं प्रहलाद जोशी, जिन्होंने राष्ट्रीय भूविज्ञान डेटा रिपोजिटरी पोर्टल को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में एक्सचेंजर ने किस शहर में किस शहर में G N A I studio खोला है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी बेंगलुरु में। बेंगलुरु में एक्सचेंजर ने जेन ए आई स्टूडियो खोला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हाल ही में किसे भूटान के प्रतिष्ठित national award of merit gold से सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option A Poonam Khetrapal. A option right होगा पूनम खेत्रपाल, जो 1975 1975 यानी 1975 बैच के पंजाब कैडर के सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी और डब्ल्यू एच ओ की दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्रीय निर्देशक डॉक्टर पूना पूनम खेत्रपाल सिंह को देश की उनकी विशिष्ट सेवाओं के लिए भूटान के प्रतिष्ठित national award of merit gold से सम्मानित किया गया है। भूटान नरेश जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक ने यहाँ भूटान के एक सौ सोलहवें एक सौ सोलहवें राष्ट्रीय दिवस समारोह में भारतीय नागरिक डॉक्टर खेत्रपाल को सम्मानित किया है। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में एक साल में हंड्रेड मिलियन यात्रियों को ले जाने वाली पहली भारतीय एयरलाइंस कौन बनी है? तो इंडिगो बनी है, यानी सी ऑप्शन राइट होगा।
इंडिगो जो है भारतीय एयरलाइंस इंडिगो ने घोषणा की है कि उसने एक कैलेंडर वर्ष में 100 मिलियन यात्रियों को ले जाने वाली पहली भारतीय एयरलाइंस बनकर इतिहास रच दिया है। अब बात है इंडिगो, तो इंटर ग्लोब एविएशन लिमिटेड होता है। इसकी फुल फॉर्म सीई को बात करेंगे तो गौरव एम नेगी है और इसकी स्थापना कब हुई थी? 2006 में हुई थी इंडिगो की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसे लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा, इसरो को प्रदान किया गया है। आइसलैंड के हुकाविस संग्रहालय में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो को प्रतिष्ठित लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार से नवाजा है। यह सम्मान विशेष रूप से चंद्रयान थ्री मिशन के लिए दिया गया है। इस दौरान चंद्रमा के लिए खोजी मिशन पर लगातार आगे बढ़ने और आकाशीय रहस्य बूझने में अहम योगदान के लिए इसरो के समर्पण और उत्साह की सराहना किया है। अब बात है इसरो, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसकी स्थापना हुई थी। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। और इसकी स्थापना 1969, उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। हेडक्वार्टर की बात करें तो बेंगलुरु में है इसका हेडक्वार्टर। फाउंडर कौन है? फाउंडर है विक्रम साराभाई और चेयरमैन कौन है? एस सोमनाथ इसके चेयरमैन है प्रेजेंट टाइम के। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसे आधिकारिक तौर पर जेल महानिदेशक का पदभार संभाला है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा Maheshwar Dayal, C option right होगा महेश्वर दयाल। वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी महेश्वर दयाल ने 18 दिसंबर को 18 दिसंबर को आधिकारिक तौर पर जेल और सुधार सेवाओं के लिए महानिदेशक की भूमिका संभाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने इंफ्रास्ट्रक्चर ब्रांड इश्यू के जरिए चौहत्तर सौ पच्चीस करोड़ रुपए जुटाए हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा H D F C bank, B option right होगा H D F C bank. New Delhi 20 December में निजी क्षेत्र के H D F C bank ने बुधवार को कहा कि उन्हें बुनियादी ढांचे और किफ़ायती आवास परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए गैर परिवर्तनीय ब्रांड जारी कर चौहत्तर सौ पच्चीस करोड़ रुपए जुटाए हैं। अब बात है H D F C bank की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1994 में, अगस्त 1994 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर की बात करें तो मुंबई में है इसका हेडक्वार्टर और सीईओ की बात करें तो शशिधर जगदीशन इसके सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, ग्यारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में 2023 में भारतीय बैंकों में लावारिस जमा राशि को कितने परसेंट बढ़ाकर बयालीस हजार करोड़ रुपए हुई है? तो 28% सी ऑप्शन राइट होगा, ठीक है ना।
19 दिसंबर को संसद के सामने आए आंकड़े से पता चला है कि वित्त वर्ष 2023 में बैंकों के पास कुल लवारिस जमा राशि बयालीस हज़ार दो सौ सत्तर करोड़ रुपए, जो कि पिछले साल आंकड़ों से 28 परसेंट अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन इंडियन स्ट्रीट प्रीमियम लीग ने मुंबई टीम के मालिक बने हैं? तो सी ऑप्शन राइट होगा अमिताभ बच्चन। ठीक है ना, अमिताभ बच्चन बने हैं इंडियन स्ट्रीट प्रीमियम लीग के मुंबई टीम के मालिक। अभिनेता अभिनेता अमिताभ बच्चन ने सोमवार को इंडियन स्ट्रीट प्रीमियम लीग यानी I S P L में मुंबई टीम के मालिक बनने की घोषणा की है। एक प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार I S P L Bharat का पहला tennis ball T twenty cricket tournament है जो स्टेडियम के अंदर खेला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने पहली बार बाजार पूंजीकरण में पाँच ट्रिलियन का आंकड़ा छुआ है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा एस बी आई, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। एस बी आई ने पहली बार बाजार पूंजीकरण में पाँच ट्रिलियन का आंकड़ा छुआ है। अब बात है एस बी आई की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? एक जुलाई, एक जुलाई 1955 को इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। और इसके चेयरपर्सन कौन है? दिनेश कुमार खरा। दिनेश कुमार खरा इसके चेयरमैन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में किसे प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय डायरेक्टर की उपाधि दी गई है? तो doctor Nitin Mohan, B option right होगा। डॉक्टर नितिन मोहन को अंतर्राष्ट्रीय डायरेक्टर की उपाधि प्राप्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हाल ही में किस देश के भारत का पहला, सॉरी, भारत का थर्मल कोयला आयात नंबर में दो वर्ष के, के उच्चतम स्तर पर रहा है? तो सी ऑप्शन राइट होगा अमेरिका। ठीक है ना। भारत ने इस साल नवंबर में अपनी लंबी दूरी के थर्मल कोयला कार्गो में वृद्धि की है। अमेरिका से आने वाला शिपमेंट बढ़कर one point forty, one point forty million ton हो गया है, जो साल में सबसे अधिक एनर्जी इंटेलिजेंस फर्म केपलर के अनुसार भारत के कुल सत्रह दशमलव इक्यावन मीट्रिक टन, सत्रह दशमलव इक्यावन मीट्रिक टन थर्मल कोयले का आयात किया है, जो कि अक्टूबर 2023 में दर्ज महीने में उच्चतम अठारह दशमलव छियासठ, अठारह दशमलव छियासठ मीट्रिक टन से कम है। ठीक है ना। तो आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। हमारे Instagram page critical study three one को भी आप फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।